आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। 15 सेकंड लेंगे आपके, बहुत इंपॉर्टेंट, किसी भी एक स्टॉक में ज्यादा हैवी निवेश मत कीजिए। नंबर दो, जब भी ट्रेडिंग करें 20% से ज्यादा अपना कैपिटल निवेश मत करें। और नंबर थ्री, कम से कम 3 साल का होराइजन रखिए जब भी आप किसी स्टॉक में निवेश करते हैं। आइए चलकर बात करेंगे, हम बात कर रहे हैं Future Retail के बारे में। रिलायंस डील के लेकर bankers want an early settlement. Early settlement का मतलब क्या होता है? या तो डील करनी है तो डील करो, नहीं तो आप अमेजन से पैसा लो। फ्यूचर ग्रुप के ऊपर प्रेशर आ रहा है अब, गो वन वे और the other, क्योंकि bankers do not care as long as उनका पैसा सेफ है, they are happy. और उनको क्या चाहिए? कोई स्ट्रॉन्ग हैंड, चाहे वो रिलायंस इंडस्ट्रीज ले, चाहे Amazon backed Indian local financial institute ले। तो आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। देखिए, मीडिएशन हो रहा है वाया the bankers, और यहां पर फ्यूचर ग्रुप पर प्रेशर लगाया जा रहा है ताकि या तो डील का पूरा फाइनलाइज करें या फिर वो आगे चलकर अमेजन के साथ सपोर्ट जो ऑफर कर रहे हैं उसको कंक्लूड करें। ये सारी बातें सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में हो रही है, क्योंकि बैंक नहीं चाहते हैं उनके लोन बुक में कोई भी हेयर कट आए। अभी के लिए इन्होंने क्योंकि मॉरेटोरियम चल रहा था तो यहां पर हेयर कट के लिए जीरो अमाउंट प्रिजर्व करके रखा है। अगर ऐसा हुआ तो एनपीए बढ़ेंगे, और जो कि बैंक्स बिल्कुल नहीं चाहते हैं यहां पर अपना इस तरह से। तो उनके रेफरेंस में रिलायंस इंडस्ट्रीज भी एक स्ट्रॉन्ग हैंड है, और साथ ही साथ में अगर फॉर एग्जांपल सामरा कैपिटल या फिर कोई और कंपनी उनको फंडिंग के लिए ऑथराइजेशन देती है तो ये उनको कोई दिक्कत नहीं होगी इस लोन बुक को कंटिन्यू करने के लिए। तो इसलिए उनका ऑब्जेक्टिव सिंपल है, चाहे डील हो या ना हो, उनकी तरफ से उन्हें चाहिए कि डील ओपन अर्लीस्ट अगर डील हो रही है, और साथ ही साथ में अगर सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट का अर्ली रेजोल्यूशन के लिए दोनों रिलायंस इंडस्ट्रीज और Future Retail आगे बात कर रहे हैं, ताकि सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट यहां पर अपना फैसला सुनाए जो कि फाइनल डिसीजन होगा, और उसके चलते हुए अगर डील को अप्रूव करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर डील को अप्रूव नहीं करते हैं तो ये डील में चैलेंजेस होंगे आगे, और फिर फ्यूचर ग्रुप के पास सिर्फ ऑप्शन रह जाएगा कि वो अमेजन द्वारा सपोर्टेड जो भी फाइनेंस अवेलेबल हैं उनको ले। Please consult financial adviser, channel को फाइव ध्यान रखिए। अब ये एक बहुत बड़ी समस्या आ चुकी है किशोर बियानी जी के साथ में। उन्होंने जब ये डील साइन की तो उन्होंने सोचा भी नहीं था कि इस तरह से इंप्लीकेशन आएगा इसका, और यहां पर Amazon definitely have an upper hand. अगर सिंगापुर आर्बिट्रेशन कोर्ट में कोई नेगोशिएशन होता है offline between Reliance Industries and Amazon, तो ऑफर क्या होगा कि वहां पर रिलायंस रिटेल में हिस्सेदारी दी जाएगी अमेजन को। तो अगर ऐसा होता है तो भी अमेजन अपना पैर पीछे करेगा और फ्यूचर ग्रुप की डील हो सकती है। तो ये दोनों पॉसिबिलिटी हैं जिसके लिए बैंकर्स वहां पर अभी नेगोशिएशन की बातें चल रही हैं। क्रूशियल मंथ है अगस्त एंड, हमारी एक्सपेक्टेशन है कुछ ना कुछ यहां पर मोमेंटम पॉजिटिव न्यूज आने की। अभी के लिए क्योंकि ये सिंगापुर इंटरनेशनल कोर्ट का डिसीजन अभी तक नहीं आया है और इंटरिम डिस्कशन चल रहा है, जो कि एक अच्छी न्यूज नहीं मानी जाएगी अगर डील नहीं होती है तो। सिंगापुर इंटरनेशनल कोर्ट का order as per our expectation month end में आ जाना चाहिए, जो इन्होंने लीव पिटीशन के लिए अप्लाई किया है। काफी लोअर लेवल पर है, फेयर वैल्यू है। क्या हम अभी भी बाय कर रहे हैं? जी नहीं, हमने पिछले पांच दिनों से फ्यूचर ग्रुप में कोई भी स्टॉक बाय नहीं किया है। आइए हम आपको अपना रिकमेंडेशन बताते हैं। आज का भाव इकतालीस रुपए पंद्रह पैसे के आसपास चल रहा है। कंसिस्टेंटली इसने एक रेड कैंडल बनाई हुई है। देखिए यहां से अगर आप देखें तो 52 के लेवल से गिरते गिरते ये ऑलमोस्ट अपने लो लेवल पर पहुंच गया जो कि 43 है। अगर आप थोड़ा लॉन्ग होराइजन पे जाएं तो इसका चालीस रुपए के आसपास इसका लोअर लेवल है। तो कल इसने लो बनाया था 42 रुपीज के आसपास। अगर हम खरीदेंगे तो हम यहां पर 40 के आसपास अपना मोमेंटम रखे हुए हैं कुछ खरीदने के लिए, तो यहां पर हम इसको डिप्लॉय करेंगे अगर हमें जरूरत होती है तो। अभी के लिए हम यहां पर Future Retail में नहीं खरीद रहे हैं। एफ ई एल आठ रुपए पच्चीस पैसे और Future Retail में काफी टेक्निकल प्रेशर आ रहा है अभी। अगर आप किसी भी पैरामीटर पर देखें इसको प्रेशर नीचे को लग रहा है। छह हफ्ते में दो दशमलव दो लाख रुपए का प्रॉफिट। आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। ये रहा आपके लिए चार वीडियो। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।